Hello and welcome to cricket carnival. आप सभी का स्वागत है इस नए वीडियो में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज के दिन की क्रिकेट की बड़ी खबरें। तो सबसे पहले बात तीन मैचेस जो आज हो रहे हैं उनकी कर लेते हैं। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया बनाम वेस्ट इंडीज, क्योंकि वो पहले शुरू हुआ था तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व इस हिसाब से उस मैच में वेस्ट इंडीज 140 पर 9 हो गई थी, मगर फिर ग्यारहवें दसवें विकेट के लिए एक बहुत बेहतरीन पार्टनरशिप हुई जिसकी बदौलत वेस्ट इंडीज एटलीस्ट 190 के आसपास पहुंच पाया। उसके जवाब में ऑस्ट्रेलिया के नए नवेले टेस्ट ओपनर और उनकी फर्स्ट कॉपी दोनों ही सस्ते स्कोर पर आउट हो गए हैं। कैमरन ग्रीन, अभी आरसीबी वाले कैमरन ग्रीन, जी हाँ, वो 17 करोड़ वाले कैमरन ग्रीन, वो खेल रहे हैं 4 रन पर और उस्मान ख्वाजा खेल रहे हैं 30 रन पर। हालांकि उस्मान ख्वाजा डेविड वार्नर से बड़े हैं, मगर वार्नर चले गए, ख्वाजा साहब अभी तक चल रहे हैं। अब चलिए बात करते हैं अगले मैच की। आप सबने डेजा बू सुना होगा, तो वो पहले गेम से कि तीसरे गेम तक अब तक हमारे साथ वही चल रहा है। अगर आप पाकिस्तान के फैन हो तो पहले गेम में पाकि न्यूजीलैंड ने 226 बनाए, उसके बाद में फिर 200 पार चले गए, उसके बाद में फिर 200 पार चले गए और पाकिस्तान ऑफ कोर्स वो 180 का मन बना के आते हैं और 180 तक पहुंच जाते हैं। अब देखिए उनके जो प्रोग्रामिंग है वो सबकी इस तरह से की गई है, चाहे आप बाबर ले ले, रिजवान ले ले, उसके बाद में नीचे नवाज ले ले, लेकिन उन सबको पता है कि हमें 180 तक का टारगेट चेस करना है, हमारी बॉलिंग इतनी अच्छी है कि वो 180 तक लोगों को रोक लेगी। अब बॉलिंग तो एक ही ओवर में लोग 30-30 रन खा लेंगे, तो खा के 180 पर टीम रुकेगी और 180 के बाद बैट्समैनों की सांसें फूल जाती हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। आप चाहे कितने भी एनालिस्टों को सुन लीजिए, मोटा मोटा यही है पाकिस्तान के साथ जो हो रहा है और यही होता रहेगा जब तक आपकी बॉलिंग चेंज नहीं होती या बॉलिंग इफेक्टिव नहीं होती। पहले मैच से तीसरे मैच तक सिर्फ ये बदला है कि केन विलियमसन न्यूजीलैंड की टीम से चले गए, बाकी तो कुछ नहीं है। बाकी आज हम दिन भर सिक्सेस की वीडियो शॉर्ट्स बना रहे थे कि सबसे ज्यादा इंटरनेशनल क्रिकेट में सिक्स किसने मारे हैं, और फिन एलन साहब को पता नहीं क्या चढ़ा, उन्होंने 16 आज के मैच में मार दिए। 137 रन, उनकी खूबसूरत पारी, उनकी तारीफ जितनी की जाए उतनी बनती है। उसके बाद में तारीफ खैर हारिस रऊफ की भी बनती है, पहले 29 रन दिए, फिर आके 23 रन दिए, तो <laughs> क्या कर सकते हैं। अच्छा, और जो विकेट भी न्यूजीलैंड की गिर रहे हैं ना, वो ऐसा नहीं है कि कोई बॉलिंग ब्रिलियंस हो रही है और बॉलिंग मास्टर क्लास चल रही है, डेढ़ सौ की स्पीड पे बाउंसर हैं, बॉलर बैट्समैन से हैंडल नहीं हो रही, वो भी वो लोग मारने के लिए जाते हैं और हवा में बॉल खड़ी हो जाती है तो आउट हो जाते हैं, नहीं तो विकेट भी नहीं गिरनी। अब क्या कर सकते हैं बॉस। पाकिस्तान पता नहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्या ही होगा, क्योंकि यूएसए में इंडिया पाकिस्तान डायस्पोरा काफ़ी अच्छा खासा है। अब मैं तो यही कहूँगा अगर न्यूयॉर्क में कोई आ रहा है तो ना ही आए, खामखा हमें दूसरे मोमिन साकिब भाई मिल जाएंगे नहीं तो। चलिए अब आगे चलते हैं अगली खबर की तरफ। तो दिलदार शर्मा जी, रोहित शर्मा ने हमारे इंदौर के एक कांस्टेबल है, पुलिस इंस्पेक्टर है रंजीत सर करके, वो माइकल जैक्सन के अंदाज में ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं, काफ़ी पॉपुलर है इंदौर में। तो जब पिछले बार रोहित शर्मा इंदौर आए थे मैच खेलने, तो उन्होंने उनसे ऑटोग्राफ मांगा था, बट किसी कारणवश वो वहाँ पे ड्यूटी कर रहे थे, पहुँच नहीं पाए, तो उनको ऑटोग्राफ नहीं मिल पाया। मगर इस बार रोहित शर्मा ने ध्यान रखा और उन्होंने बस ड्राइवर के हाथों सर रंजीत को ये ऑटोग्राफ भिजवाया और सर रंजीत ने उसका सोशल मीडिया पर फोटो भी डालते हुए उन्होंने कहा कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि रोहित शर्मा ने मुझे ऑटोग्राफ दिया। तो ये बहुत अच्छा जेस्चर था रोहित शर्मा का। उसके बाद में आईसीसी की रैंकिंग्स आ गई है, आप इंडियन प्लेयर्स को फ़ायदा हुआ है, ठीक है, मगर खैर रैंकिंग्स तो मैं ज़्यादा रैंकिंग्स को मानता नहीं हूँ। मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा फ्लॉड सिस्टम है इन रैंकिंग्स का, ये बड़ा ही बायस सिस्टम है टॉप ऑर्डर के बैट्समैनों के लिए, तो ये बात तो है, इसलिए ज़्यादा मैं आपको ध्यान दूंगा नहीं। यदि आप चाहते हैं तो आप गूगल करके इस रैंकिंग्स देख सकते हैं। उसके बाद में और दूसरी खबरों की यदि बात की जाए तो आज इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब ये मैच चल रहा है, ऑनगोइंग मैच है। और finally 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 justice for Sanju Samson चिल्लाने वालों को थोड़ी राहत मिल गई है, क्योंकि संजू सैमसन आ गए हैं टीम में। अब डेड रबर है इसलिए आए हैं या परमानेंट आए हैं, ये आप लोग खुद डिसाइड कर लीजिए, मैं इस पे कुछ भी टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। और क्रिकेट की दुनिया की यदि अन्य खबरों की बात करें तो कल से मैच अंडर 19 वर्ल्ड कप का भी शुरू हो जाएंगे। बॉयज़ इन ब्लू के लिए हमारी शुभकामनाएं, वो अच्छा करे साउथ अफ्रीका में। उसके बाद में इंग्लैंड लायंस आई है तो साउथ अफ्रीका के एक पूर्व बल्लेबाज है इकतीस वर्षीय, उन्होंने इंग्लैंड लायंस के लिए काफ़ी कहर बरपाया है, आज बहुत अच्छी बैटिंग की है उन्होंने। और मोरलेस सारी क्रिकेटिंग खबरें हम कवर कर चुके हैं। तो अब हम लेते हैं आपसे इजाज़त। आपसे अपील कीजिए इस वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। कमेंट्स में अपना प्यार भेजते रहें। मैं आपसे मिलूंगा किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।